सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। ये R.D.SHarma class 11th Mathematical Induction chapter 12 का नाइन्थ क्वेश्चन है। इसको Mathematical Induction से आपको प्रूफ करना है। आप जानते हैं Mathematical Induction क्या होता है। इसमें आप प्रूफ करते नहीं हैं, वेरीफाई करते हैं, ठीक है। तो चूंकि इसका इंट्रो आप देख चुके होंगे, तो पहला स्टेप हम क्या करते हैं, for n is equal to 1 हम देखते हैं कि इसके लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू और राइट हैंड साइड वैल्यू इक्वल होनी चाहिए। तो अगर एल एच एस लेंगे तो क्या आएगा, one upon three into seven, सात ये पॉइंट नहीं है, थ्री पॉइंट सेवन नहीं है, दशमलव नहीं है, ध्यान रखिएगा। वन अपान ट्वेंटी वन, फिर आर एच एस लेंगे तो आर एच एस में एन को वन रखो वहाँ पर, तो one upon three into four plus three, four plus three seven into three twenty one, one upon twenty one. तो आपने क्या देखा कि L H S is equal to R H S, so given statement, given statement is true for n is equal to 1। यानी मैंने इसको वेरीफाई कर दिया कि भैया 1 रखेंगे तो L H S R H S same होंगे। इसके बाद दूसरा स्टेप क्या करते हैं, स्टेप 2 में क्या करते हैं, रास्ते में एक वैल्यू के मान लेते हैं, जनरल वैल्यू, कोई भी के वैल्यू, और हम कह देते हैं कि उस पर सही है, उसमें वेरीफाई नहीं करते। Let it is true, let it is true for n is equal to k। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा one upon three into seven plus one upon seven into eleven plus so on plus one upon four n minus one, इससे चार ज़्यादा four n four k, sorry four k लिखेंगे ना, एन को हमने के मान रखा है और के पे हमने इसको सही माना है, तो one upon four k minus one into four k plus three is equal to k upon four, क्या लिख रहा हूँ भाई, थ्री फोर के प्लस थ्री। ये question no. 2 आया हुआ है, ठीक है। ये हमने सही मान लिया है, ठीक है। ये के लिखा हुआ है ना, थोड़ा सा छोटा लिखा, जगह कम थी, ये के लिखा हुआ है। अब आप के के जस्ट बाद वैल्यू कौन सी आती है, के प्लस वन, हम वहां पर सही नहीं मानेंगे, हम चेक करेंगे। तो तीसरा स्टेप हम क्या करते हैं, एन को के प्लस वन लिखते हैं और देखते हैं ये सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो step 3, for n is equal to k plus one. तो बहुत लोग तो के प्लस वन दोनों साइड लिख देते हैं, L H S R H S. आप एल एच एस में लिखिए, सॉल्व करिए और आर एच एस में अपने आप आ जाएगा। दोनों तरफ लिखते हैं तब भी वो सही माना जाता है, गलत नहीं है। तो यह आएगा taking L H S of equation one, इसका एल एच एस ले लो, एन को के प्लस वन कर दो तो क्या आएगा, one upon three into seven plus one upon seven into eleven plus, देखो जब आप एन को के प्लस वन लिखेंगे तो स्टेप बन क्या जाएगा, तब बना के देख लो, फोर एन को लिखो के प्लस वन माइनस वन, तो four k plus four minus one, तो ये फोर के प्लस थ्री आएगा, तो ये आएगा वन अपान एक ब्रैकेट में आएगा फोर के प्लस थ्री, और अगले ब्रैकेट में इससे चार ज़्यादा है क्योंकि अगला नंबर इससे फोर ज़्यादा हर बार आ रहा है, तो आएगा फोर के प्लस सेवन। इससे पहले कौन सा स्टेप आएगा, तो इसके पहले स्टेप तो, तो यही आएगा। बोले तो अभी आप डायरेक्ट लिख रहे हैं ना आए तो, तो देखो ध्यान से, तीन से सात कैसे आया, चार प्लस किया ना, तो इसमें चार माइनस कर दो, तो चार माइनस को कितना आएगा, फोर के माइनस वन आएगा। और इसमें क्या करोगे, सात से इसमें चार माइनस कर दो तो फोर के प्लस थ्री आएगा, आएगा नहीं आएगा। अब जरा देखिए यहां से लेकर के यहां तक का देखिए, ये पूरा आपको ये दिख रहा है और दिखेगा ही क्योंकि इसके जस्ट पहले की वैल्यू है। तो आप इस इक्वेशन का इस्तेमाल कर दो, यूजिंग इक्वेशन वन टू सॉरी, यहां से लेकर के यहां तक की वैल्यू क्या आई हुई है, वैल्यू आई है k upon three four k plus three और plus one upon four k plus three in bracket four k plus seven. अब इसको हम सॉल्व करेंगे, लेकिन इसके पहले हम जरा कुछ बातें करेंगे। नहीं बातें मतलब कोई वो नहीं कि क्या हालचाल है। देखो ध्यान से, हमारा चूंकि राइट हैंड साइड में सेम वैल्यू आनी चाहिए, अगर मैं राइट हैंड साइड में n को k प्लस वन लिखता तो यहाँ क्या आता, यहाँ ऊपर k प्लस वन आता, नीचे क्या आता, three four k plus one plus three, यानी फोर के प्लस सेवन हुआ ये। तो आपको आंसर में क्या लाना है, ऊपर k प्लस वन आना चाहिए, नीचे थ्री और फोर के प्लस सेवन आना चाहिए। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए यहाँ एलसीएम क्या दिख रहा है, यहाँ एलसीएम दिख रहा है थ्री इन ब्रैकेट एक है फोर के प्लस थ्री और एक है फोर के प्लस सेवन। इन भाई साहब का के पहले से है और फोर के प्लस थ्री यहाँ है तो फोर के प्लस सेवन से मल्टीप्लाई हो जाएगा फोर के प्लस सेवन और यहाँ पर प्लस थ्री हो जाएगा। अब ब्रैकेट खोल दो उठा करके, तो ऊपर क्या आएगा four k square plus seven k plus three upon three four k plus seven four k plus three और फोर के प्लस सेवन। अब आपको जो न्यूमरेटर है ना, इसके फैक्टर्स करने पड़ेंगे। फैक्टर जानते हैं आप, चार तीन बारह और चार तीन सात, तो इसको लिखेंगे four k square plus four k plus three k plus three, splitting the middle term, ये पढ़ चुके हैं आप। थ्री क्वाड्रेटिक फैक्टर्स आपको नाइन्थ क्लास से पढ़ाए जाते हैं।
four k plus seven. ठीक है, अब देखिए ध्यान से, थोड़ा लेंदी है के प्लस वन के लिए, के तक तो चलता है, के प्लस वन के लिए भी लेंदी नहीं है, कैलकुलेशन कभी कभी फंस जाता है। देखो यहाँ से क्या कॉमन दिख रहा है, फोर के कॉमन दिख रहा है, फोर के, अंदर क्या बचेगा के प्लस वन, वहां से क्या कॉमन है थ्री, अंदर क्या बचेगा के प्लस वन, नीचे क्या है three, four k plus three in bracket four k plus seven. ऊपर से कॉमन क्या दिख रहा है, यहाँ भी के प्लस वन है, यहाँ भी के प्लस वन है, तो के प्लस वन कॉमन है, अंदर क्या बचेगा four k plus three upon three, four k plus three in bracket four k plus seven, ये कैंसिल हो गया, तो ऊपर क्या आया k plus one upon three four k plus seven. अगर मैं k plus one right hand side में लिखता तो मेरा रिजल्ट यही आता, तो आप कहेंगे यही आर एच एस है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हमारा statement n is equal to k plus one के लिए भी सही है। So this statement is true, so this statement is true for n is equal to k plus 1 also, so it is true for all the values of n, for all the values of n। ठीक है, ये n की हर वैल्यू के लिए सही होता है। ठीक, तो this is question number 9th solution.